Chemical stocks की अपनी एक अलग ही केमिस्ट्री होती है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ केमिकल स्टॉक्स के ऊपर, क्योंकि बहुत लोगों ने मुझसे ये सवाल पूछा था कि केमिकल सेक्टर में अगर उन्हें कुछ सिलेक्ट करना है तो कौन से स्टॉक्स वो सिलेक्ट कर सकते हैं। पहले जो कंपनी है वो है एसआरएफ लिमिटेड। अब एसआरएफ लिमिटेड की अगर हम बात करें तो 1970 से ये कंपनी एग्जिस्ट करती है और ये लीडर रही है इंजीनियरिंग प्लास्टिक के अंदर, इंडस्ट्रियल यार्न्स के अंदर, रेफ्रिजरेंट्स के अंदर। पहले ये कंपनी श्रीराम फाइबर्स के नाम से भी जानी जाती थी, लेकिन 1990 में इसका नाम चेंज हो गया, एसआरएफ लिमिटेड हो गया। अब इसकी जो प्रेजेंस है वो है इंडिया के अंदर, दुबई के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर और थाईलैंड के अंदर। ये विश्व में सेकंड लार्जेस्ट कंपनी है जो nylon six tier cord fabrics और बेल्टिंग फैब्रिक्स बनाती है। यही नहीं, ये इन दोनों प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट भी करती है साठ से ऊपर देशों में। आप क्विकली ये देख लेते हैं कि कंपनी करती क्या है। देखिए, जो कंपनी वो ऑपरेट करती है फ्लोरोकेमिकल और फ्लोरो स्पेशलिटीज की बिजनेस लाइन को, उसी के साथ रेफ्रिजरेंट गैसेस जो है वो उसका जो प्रोडक्शन है इंटरनेशनल बायर्स को एक्सपोर्ट करती है। उसी के साथ ये कंपनी जो है वो पीईटी फिल्म्स भी मैन्युफैक्चर करती है जो फूड वगैरह पैकिंग के काम में आते हैं। उसी के साथ ये कंपनी जो है यार्न बिजनेस के अंदर भी है, उसी के साथ ये कंपनी प्लास्टिक बिजनेस के अंदर भी है, जो इंजीनियरिंग प्लास्टिक्स होती है वो भी कंपनी ऑपरेट करती है, बनाती है और उसे automotive, electrical, telecom, engineering, electronics और इंडस्ट्रियल के लिए उपलब्ध करा देती है। अब एक बार इसके इनकम स्टेटमेंट पर भी ध्यान दे देते हैं। देखिए, अगर सेल्स की बात करें तो वाकई में मार्च 2019 और 20 में 19 और 20 का ही फर्क है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। डेटा मैंने 2016 से लेकर 2020 तक की ली हुई है, एनुअली डेटा मैंने ली हुई है ये। अदर इनकम की बात करें तो यहाँ पर भी 19 और 20 में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन 2018 में देखने वाली बात है ये बहुत ज़्यादा था। खैर, ये इतना ज़्यादा वेटेज नहीं डालता है। टोटल इनकम की अगर हम बात करें तो जैसे मैंने कहा इसमें एक बढ़त है, 19-20 में थोड़ा फ़र्क है, यानी कि 20 में थोड़ा कम है। एक्सपेंसेस की बात करें तो क्योंकि इनकी इनकम भी कम हुई है तो उसके हिसाब से एक्सपेंसेस भी कम होते हैं। अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट और टैक्स की बात करें, ईबिट की अगर हम बात करें तो उसमें हमें बढ़त दिख रही है। ईयर ऑन ईयर अगर हम देखें तो इसमें एक अच्छा इंप्रूवमेंट है और इंक्रीजिंग ट्रेंड पर ये दिख रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो प्रमोटर्स के पास 50 परसेंट से ज़्यादा की हिस्सेदारी है, इंस्टीट्यूशंस के पास करीबन 30 परसेंट की और नॉन इंस्टीट्यूशन के पास 18 परसेंट की हिस्सेदारी है। डिविडेंड की अगर हम बात करें तो कंपनी बिल्कुल डिविडेंड देती है। अगर हम 2016 से 2020 तक की डेटा देखें तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि कंपनी ने किस तरीके का डिविडेंड दिया अपने शेयर होल्डर को। हालांकि डिविडेंड यील्ड प्रोस्पेक्टिव से मैं इस कंपनी को नहीं कंसीडर करता हूं, क्योंकि पॉइंट थ्री नाइन परसेंट का डिविडेंड यील्ड बना के देती है ये कंपनी। अगर हम करंट भाव को देखें तो डिविडेंड प्रोस्पेक्टिव से अगर आप इसमें निवेश करने की सोच रहे हो तो उस तरीके की कंपनी नहीं है। केमिकल सेक्टर की स्पेसिफिक कंपनियों की हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पर आपका फोकस होना चाहिए, एक डाइवर्सिफिकेशन का एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए और उसी के साथ आपके हमेशा portfolio में कुछ अलग-अलग सेक्टर्स की कंपनियां ज़रूर होनी चाहिए।
उसी को ध्यान में रखते हुए आपको इस वीडियो की इंफॉर्मेशन का जो इनपुट बताया जा रहा है उसे कंसीडर करना है। एक बार भाव की बात कर लेते हैं। आप देख पा रहे हो रेट आ रहा है अभी आपके स्क्रीन के सामने, ये करीबन छत्तीस सौ के आसपास का अभी रेट है। 52 वीक हाई जो था इसका वो बयालीस सौ रुपये का था और 52 वीक लो जो था वो चौबीस सौ का था। तो ये करीबन बीच में है। आ, मैं नहीं कहूँगा ये बहुत सस्ता है ना ही बहुत महंगा है। आप धीरे धीरे इसमें एक्यूमुलेशन करने का एक प्लान बना सकते हो। बढ़ते हैं दूसरी कंपनी की तरफ जो है विनती ऑर्गेनिक्स लिमिटेड। अब विनती ऑर्गेनिक्स लिमिटेड जो है वो 1989 में पैदा हो गई थी, यानी कि आ गई थी। इसको हम लोग प्यार से VOL नाम दे देंगे, यानी कि VOL इसका एब्रीवेशन है, विनती ऑर्गेनिक्स लिमिटेड। तो इसकी जो स्पेशलिटी है वो है ऑर्गेनिक इंटरमीडिएट्स, मोनोमर्स और पॉलीमर्स को लेकर। ये कंपनी बहुत ही अच्छी इफिशिएंट प्रैक्टिसेस के कारण एक अच्छी ग्रोथ हासिल कर पाई। अगर अभी तक की जर्नी की हम बात करें इस कंपनी की, तो ये कंपनी करती क्या है, बनाती क्या है? एरोमेटिक्स प्रोडक्ट इस कंपनी का है, इंडस्ट्रियल मोनोमर्स है, इंडस्ट्रियल पॉलीमर्स है। अब जो मोनोमर होता है वो एक मॉलिक्यूल होता है जो कंपनी काम में लाती है पॉलीमर को बनाने के लिए। अब मैं कोई केमिकल इंजीनियर नहीं हूँ, मैंने ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है, गैदर की है आपके लिए, ताकि मैं बता सकूँ एग्जैक्टली कंपनी करती क्या। अगर इनकम स्टेटमेंट की कंपनी की बात करें तो यहाँ पर सेल्स में अगर हम देखें, ये भी कंपनी 19-20 में 19-20 का ही फर्क रखती है। 2019 में 1100 करोड़ के आसपास की सेल थी जो 1000 करोड़ के आसपास रह गई है अगर 2020 की हम बात करें तो। अदर इनकम की में भी अगर हम ध्यान दें तो ये एक ट्रेंड अच्छा है, बढ़त का है, लेकिन 2019-20 में 19-20 का फर्क है। इनकम की अगर हम बात करें वहां पर भी 19-20 में 19-20 का फर्क है। जब मैं 19-20 का फर्क बोल रहा हूं तो 20 में थोड़ी कमी हुई है, ये याद रखिएगा, 19 में थोड़ी बेहतर थी। तो यहाँ पर ईबिट की अगर हम बात करें तो उसमें तो सीरियसली 19-20 का फर्क है। जो फिगर्स अगर आप देखोगे 426 और 425। इंटरेस्ट की अगर हम बात करें तो उसमें भी 19-20 का ही फर्क है। टैक्स की अगर हम बात करें तो उसमें भी बड़ा फर्क नहीं है। नेट प्रॉफिट लेकिन यहाँ पर देखने वाली चीज़ है, नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है इसका भी। इस कंपनी के भी अगर आप प्रॉफिट के ट्रेंड को देखोगे 2016 से तो उसमें कहीं ना कहीं एक अच्छा इंप्रूवमेंट ट्रेंड आपको दिख जाएगा। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें जो मुझे बहुत पसंद है इस कंपनी की, वो है प्रमोटर्स की होल्डिंग 74% की है, इंस्टीट्यूशन की 11% की है और नॉन इंस्टीट्यूशन की करीबन 15% की है। और डिविडेंड की बात करें तो ये भी कंपनी डिविडेंड देती है, लेकिन अगेन मैं कोई भी केमिकल स्टॉक आपको डिविडेंड यील्ड प्रोस्पेक्टिव से नहीं बताऊंगा, क्योंकि डिविडेंड यील्ड इस कंपनी का भी अगर हम देखें तो करीबन 0.56% का ठहर रहा है। अगर मैं आज के डेट को भी इसको रेफर कर रहा हूँ, पाँच साल का डिविडेंड आप देख पा रहे हो अपने स्क्रीन में, तो डिविडेंड कंपनी देती है तो इससे कंपनी के एक इंटेंशंस पता चलते हैं कि कंपनी का एक ऑब्जेक्टिव है कि शेयर होल्डर्स के साथ भी अपना जो प्रॉफिट है वो बांटना चाहिए। उसी के साथ अगर इसके करंट मार्केट प्राइस को अगर आप देख रहे हो तो हज़ार रुपए के अंदर की कंपनी है ये। आज थोड़ी इसमें गिरावट आई थी, लेकिन अगर 52 वीक हाई देख रहे हो तो 1200 के आसपास का है, 52 वीक लो जो है वो 650 के आसपास का है। तुरंत आपको नहीं ले लेनी है कंपनी, थोड़ा वेट करना है, धीरे धीरे आपको इन कंपनियों में अगर Investment करना है, जो आपका एंड डिसीजन होगा, तो आपको धीरे धीरे करना होता है। कभी भी तुरंत आपको किसी भी कंपनी में निवेश नहीं करना होता है। पी रेशो की अगर हम बात करें तो 30 के आसपास का इसका पी रेशो ठहरता है। बढ़ते हैं तीसरी कंपनी की तरफ जो है अल्काइल अमाइंस केमिकल्स लिमिटेड। अब ये कंपनी पैदा हुई थी 1979 की। तो देखिए आप, मैं जो कंपनी आपको बता रहा हूँ ना, पुरानी मजबूत कंपनियां बता रहा हूँ, ऐसे नहीं है जो इक्का दुक्का साल पहले आई है और मैं आपको वो कंपनियों की डेटा बता रहा हूँ। ये सब पुरानी अच्छी नामी जामी कंपनी है, काफ़ी टाइम से मार्केट में धंधा कर रही है, ऐसा नहीं है कि कल ही पैदा हुई है ये। अल्काइल अमाइंस केमिकल की अगर हम बात करें तो ये ग्लोबल सप्लायर है। अगर हम फार्मास्यूटिकल की बात करें, एग्रोकेमिकल की बात करें, रबड़ केमिकल की बात करें, वाटर ट्रीटमेंट इंडस्ट्रीज की बात करें, तो ये सारे इसमें ये सप्लायर बना हुआ है अल्काइल अमाइंस केमिकल जो ये कंपनी है। और इस कंपनी करती क्या है एग्जैक्टली है अल्फेटिक अमाइंस, अमाइन डेरिवेटिव्स और फाइन केमिकल्स, ये तीन प्राइमरी प्रोडक्ट है इस कंपनी के। ये जो कंपनी है कंट्रोलिंग स्टेक भी रखती है डायमंड्स एंड केमिकल नाम की कंपनी के अंदर भी। अगर इनकम स्टेटमेंट की बात करें इस कंपनी की तो सेल्स को अगर हम देखें तो ये बढ़त के साथ है, ट्रेंड आप देख पा रहे हो। कहाँ करीबन 500 करोड़ की एक जर्नी थी 2016 में जो बन चुकी है करीब करीब 1000 करोड़ की जर्नी। अदर इनकम में भी कोई दिक्कत नहीं दिख रही है। टोटल इनकम की अगर हम बात करें तो उसमें भी बहुत ही अच्छा इंक्रीमेंटल ट्रेंड हमें दिख रहा है। अगर टैक्स की बात करें तो ये एक मिला जुला सा रुझान है 19-20 की अगर हम बात करें तो। नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा है, तीन डिजिट में कंपनी आखिर पहुंच गई। 2016 में दो डिजिट से शुरू हुई थी और अब ये तीन डिजिट में आके ठहरी हुई है। अगर हम 2020 मार्च की अगर हम बात करें, पिछले साल की अगर हम बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी मुझे इसका बहुत पसंद है क्योंकि प्रमोटर की होल्डिंग बहुत बढ़िया है, 74% से ऊपर की प्रमोटर की होल्डिंग है। इंस्टीट्यूशन केवल ढाई परसेंट की होल्डिंग रखते हैं, नॉन इंस्टीट्यूशन करीबन साढ़े तेईस परसेंट की होल्डिंग रखते हैं। तो अभी तक किसी बड़े इंस्टीट्यूशन की नज़र नहीं पड़ी है। डिविडेंड भी अच्छा खासा कंपनी दे देती है अगर पाँच साल का ट्रैक रिकॉर्ड देख रहे हैं तो। हालांकि कोई भी केमिकल स्टॉक जैसे मैंने बताया आपको पहले भी कि डिविडेंड यील्ड परसेंटेज के हिसाब से आपको नहीं देखनी चाहिए, लेकिन कुछ ना कुछ आपको डिविडेंड भी मिलता रहेगा। अगर इसकी प्राइस की अगर हम बात करें तो इक्कीस सौ दस रुपए का इसका प्राइस अभी चल रहा है। अगर 52 वीक लो की बात करें तो साढ़े छह सौ का था, 52 वीक हाई की बात करें तो तेईस सौ के आसपास का था। हरे ट्रेंड के साथ पूरे साल भर की अगर हम बात करें तो कंपनी बहुत ही अच्छे से परफॉर्म कर रही है। पीई रेशियो इसका 20 के अंदर है तो ये भी एक अच्छी बात है। अब बढ़ते हैं चौथी कंपनी की तरफ जो है आरती इंडस्ट्रीज। देखिए आरती ग्रुप जो है बहुत पॉपुलर ग्रुप है, 1984 में एक कंपनी आई थी। आरती इंडस्ट्रीज भी दुनिया भर में एक्सपोर्ट करती है अपने प्रोडक्ट्स को। दोस्तों अगर हम प्राइमरी कंट्रीज की अगर हम बात करें, यूनाइटेड स्टेट्स हो गई, यूनाइटेड किंगडम हो गया, रशिया हो गया, स्पेन हो गया, इटली हो गया, स्विट्जरलैंड हो गया, बेल्जियम हो गया, जापान हो गया, कोरिया हो गया, तो लगभग इन सारी कंट्रीज में इस कंपनी के प्रोडक्ट्स जाते रहते हैं। कंपनी करती क्या अब आपके स्क्रीन के सामने आ रहा है, क्योंकि इतने भयंकर केमिकल बिजनेस के अंदर ये है, उसके नाम प्रोनाउंस करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया, मैंने केमिकल्स की तो कोई पढ़ाई नहीं कर रखी है, तो गलत नाम प्रोनाउंस हो जाए उससे अच्छा मैं चाहता हूँ कि आप स्क्रीन पे देख लीजिए। ये प्रोडक्ट्स है कंपनी के जो कंपनी बनाती है, जिसमें कंपनी इन्वॉल्व है। अगर इनकम स्टेटमेंट की बात करें, जो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट रहता है हमेशा, इसमें भी 19-20 के अंदर 19-20 का फर्क है, मतलब 20 के अंदर थोड़ी हम गिरावट देख रहे हैं। 4,705 करोड़ के आसपास की सेल्स थी जो 4,186 करोड़ की ओर रह गई है।
अदर इनकम में हम बढ़त देख रहे हैं और उसके साथ टोटल इनकम की अगर हम बात करें थोड़ी सी कम हुई है। यहाँ पर एक्सपेंसेस की अगर हम बात करें तो वो भी 500 करोड़ कम हुए हैं क्योंकि सेल्स अभी इसकी कम हुई है। इबिट की अगर हम बात करें तो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है, वहाँ पर बहुत ही मामूली सा फ़र्क है। इंपॉर्टेंट बात जो देखने वाली हमेशा होती है वो होती है नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो बहुत ही अच्छा एक इंप्रूवमेंट का ट्रेंड है। यहाँ पर 504 करोड़ था पिछले साल, 546 करोड़ है इस साल। दो सौ अड़सठ करोड़ से शुरू हुई थी कंपनी प्रॉफिट करना 2016 की अगर हम बात करें, पाँच साल पहले की अगर हम बात करें तो वहाँ से इस कंपनी ने साढ़े पाँच सौ करोड़ तक की जर्नी अपनी कंप्लीट करी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ी सी कम है, पचास परसेंट के भी नीचे है। इंस्टीट्यूशंस की अगर हम बात करें तो करीबन पच्चीस परसेंट की होल्डिंग है। नॉन इंस्टीट्यूशंस की अगर हम बात करें तो वो सत्ताईस परसेंट के आसपास की है। डिविडेंड कंपनी देती है, ऐसा नहीं नहीं देती है, लेकिन डिविडेंड यील्ड प्रोस्पेक्टिव से केमिकल स्टॉक को नहीं देखते हैं क्योंकि आधे परसेंट से कम का डिविडेंड यील्ड है इस कंपनी का अगर हम आज की अगर हम बात करें तो। और इसकी अगर आप करंट प्राइस को अगर आप देखोगे अभी तो यहाँ पर नौ सौ छत्तीस रुपये का भाव है, हज़ार रुपये के अंदर का ये कंपनी है। इसका जो 52 वीक हाई है करीबन बारह सौ रुपये का है, 52 वीक लो जो है वो सिक्स सिक्सटी एट रुपीज़ का है। अब इसी तरह की टोटल 10 कंपनियां हैं, अगर आपको उनकी लिस्ट देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, नॉमिनल चार्जेस पे कर कर आप देख सकते हो। अल्टीमेटली जो Chemical Stocks हैं वो आपके portfolio में जरूर होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप 10 के 10 खरीद रहे हो, आपके portfolio में 2 से 4 कंपनियां होनी चाहिए केमिकल स्टॉक्स की। केमिकल सेक्टर जो है बहुत अच्छा सेक्टर है, ये कभी नहीं बंद होने वाला सेक्टर है। इसमें भी ग्रोथ जो है अभी आने वाले भविष्य में बहुत अच्छी दिख रही है, तो उसकी वजह से आपके portfolio में इनकी एलोकेशन की जगह आप जरूर रखिए। बताई गई सारी बातें मेरी अपनी निजी ओपिनियन की है, तो ये एजुकेशनल पर्पस के लिए वीडियो आप इनपुट की तरह ले सकते हो। और आगे अगर आपको निवेश करना है तो ये अभी आपका अपना खुद का डिसीजन होगा, क्योंकि अल्टीमेटली पैसा ही आपका है, तो हमेशा आप सूझबूझ से पूरी जानकारी से ही निवेश कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर जरूर कीजिए ताकि उन्हें भी केमिकल स्टॉक्स के बारे में कुछ ना कुछ जानकारी प्राप्त हो सके। हम और आप मिल सके एक और दूसरे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने हेल्थ का और अपने वेल्थ का जरूर ख्याल रखिएगा।